परिचय नमस्कार दोस्तो, आप देख रहे हैं कि टेबल पर फल रखे हुए हैं, हमारे पाँच आम हैं, तीन सेब और दो अनन्नास हैं, इसे इस तरह से बताना आकड़ों का प्रबंधन कहा जाता है, मान लीजिए कि आप अपने पसंदीदा बल्लेबास के पिछले विश्वकप के आकड़े जानना चाहते हैं, आप इसे कैसे जानेंगे, आपको स्कोर बुक में देखना होगा, स्कोर बुक में ये सभी आकड़े होते हैं, आकड़ों का प्रबंधन सूचना को स्रक्षित रखन का नाम है, आओ सीखें, सारणियों का प्रयोग करके आकड़ों का अभिलेखन करना, दंड आलेख की सहायता से आकड़ों का प्रदशन करना, तारणी का संघटन योग से सही तरेके से सजा सकते हैं। सारणी हमें आगणों को सुवेवस्थि धंग से रखने में सहायता करती है। मिलान चिन आएए अवे गतिविधी करते हैं। दो पासे लें। दोनों पासों को एक साथ फेकें और देखें कि कितनी बार दोनों पासों के अंकों का योग नौ से ज्यादा होता है। यह भी देखें कि कितनी बार उनका योग नौ से कम था। इस कदिविधी को बीज बार करें और सारणी में दर्ज करें। हमने देखा कि चिनित करना आकणों के अभिलेखन में सहायक है। इन्हें मिलान चिन्न कहते हैं। पांच-पांच करके गिनने के बजाए पांच के बाद गिनिती को फिर से शुरू करतें और करना में एक शेश चिन जोड़तें। यह करना को तीवर बना देगा। दंड आलेख दिये गए लेखा चित्र को हम दंड आलेख कहते हैं। ये लेखा चित्र आगणों को दर्शाने का एक अन्य तरीका है। हमने नौ खंड उन्चात्रों की संख्या बताते हैं जो गणित को पसंद करते हैं। इसी तरह ईवी एस में साथ खंड, पांच खंड विग्यान में, चार खंड अंग्रेजी में और तीन खंड हिंदी में हैं। हमने क्या चर्चा की। आव्यवस्थित आंकणों को कच्चे आंकडे कहते हैं। सुव्यवस्थित आंकणों की व्याख्या आसान होती है। आकणों को सारणी, मिलांचिन और दंड आलेक की सहायता से व्यवस्थित किया जा सकता है। आव्यवस्थित किया चला आीन यां मिलाचा. आ प्नाब्या मिलाक dual क्षड़ा